Welcome back friend, फिर से एक बार स्वागत है आप लोगों का मेरे यूट्यूब चैनल पर। मेरे यूट्यूब चैनल का नाम है Nilesh sir classes 123। जो लोग वीडियो को पहली बार देख रहे हैं, चैनल पर नए हैं, वो चैनल को सब्सक्राइब कर ले, बेल आइकन को प्रेस कर ले, ताकि कोई भी नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले पहुंचे। आज नो बोर्ड नो टॉपिक, आज हम लोग केवल बात करेंगे, टॉकिंग करेंगे। आज मैं तीन महत्वपूर्ण बिंदुओं पर आप लोगों से विचार साझा करूंगा। पहला ये कि मेरा यूट्यूब चैनल बनाने का मकसद क्या है। दूसरी बात कि आप अपने generalknowledge को कैसे बढ़ाएं आसान तरीके से। और तीसरी महत्वपूर्ण बात कि किसी भी चीज़ को आप याद कैसे करें और ऐसे याद करें कि वो जीवन में कभी भूले नहीं। बहुत आसान तरीके से मैं आप लोगों को ये तीनों टॉपिक पर एक एक करके चर्चा करूंगा आप लोगों के साथ। वीडियो लास्ट तक देखिएगा और कमेंट करके हमको इसका रिप्लाई ज़रूर दीजिएगा कि वीडियो कैसा लगा और मेरे विचार आपको कैसे लगे। पहला जो टॉपिक है वह है कि ये यूट्यूब चैनल बनाने का मेरा मकसद क्या है। देखिए, हम जितने भी टीचर समुदाय के लोग हैं जो नाना नाम से, विभिन्न नाम से यूट्यूब चैनल चलाते हैं, तो मेरा जो मकसद है वह यह है कि जब हम लोग किसी इंस्टीट्यूशन में पढ़ाते हैं या किसी क्लास में पढ़ाते हैं तो वहाँ पर 20, 25, 50 बच्चे रहते हैं और एक क्लास पढ़ करके पास आउट होकर के चला जाता है, दूसरा आता है, फिर तीसरा आता है। इस तरीके से जीवन है, लगातार चलते रहता है। लेकिन ये यूट्यूब जो प्लेटफॉर्म है ये एक तरीके से आपको अमर कर देता है। आपकी पढ़ाई हुई चीज़ें, आपकी बताई हुई चीज़ें सदैव के लिए रहती हैं वीडियो के रूप में। पहले लोग बुक्स वगैरह लिखा करते थे और वही बुक रह जाती थी, लोग उसको पढ़ते थे, आने वाली पीढ़ियां उसको पढ़ती थी। तो मैंने ये सोचा कि एक ऐसा प्लेटफॉर्म है कि जहां पर अपनी चीज़ों को अमर कर दो।
इसलिए मेरे विचार में यह बात आई कि क्यों ना यूट्यूब पर अपने जो भी आदमी जानता है, देखिए ज्ञान का सागर तो बहुत है, लेकिन इसमें से जो भी थोड़ी सी मतलब माइक्रो में अगर हम लोग जानते हैं और उस चीज़ को अगर कोई दूसरे को बता देते हैं, अगर दूसरे का उससे भला हो जाता है तो मैं समझूंगा मेरा भी भला हो गया। तो यही मेरा मोटिव रहा कि एक क्लास में हम कुछ बच्चों तक ही सीमित न रहें, असंख्य बच्चों तक मेरी बात जाए। मेरे इस चैनल के माध्यम से जो भी मैं कुछ जानता हूं, मैंने जो अर्जित किया है, वह बहुत लोगों के पास जाए, लाखों लोगों के पास जाए, करोड़ों लोगों के पास जाए। ये एक ऐसा प्लेटफॉर्म है। इसीलिए मेरे मन में यह बात आई और कोरोना ने बहुत कुछ सिखा दिया कि कैसे जीना है, किन परिस्थितियों में, किन हालातों में किस तरीके से रहना है। तो इस तरीके से यही मेरा मकसद रहा कि हम एक क्लासरूम तक, एक कक्षा तक सीमित न रहें, पूरे विश्व में लोग देखें, पूरे भारत के युवा देखें और उस चीज़ को पढ़ें, उस चीज़ को समझें, अपने फ्यूचर को बनाएं, अपने लाइफ को बनाएं। तो यही मकसद रहा। ये हो गया आपका मेरे चैनल खोलने का मकसद। दूसरी बात जो मैंने आप लोगों को बताई कि आप याद कैसे करो किसी चीज को, तो एक चीज समझ लीजिए आप कि पढ़ाई को कभी भी टेंशन के रूप में मत लो। पढ़ो तो टेंशन में मत पढ़ो और इस तरीके से कभी भी उसको बोझ समझ के नहीं पढ़ो, चाहे वह कोई भी विषय हो। आप देखिए, बच्चे रट्टा मारते हैं, याद करते हैं, एक दो घंटे तीन घंटे तक वो याद रहता है, फिर भूल जाता है। क्यों? क्योंकि वो टेंशन में याद किया गया है। आप अपने जीवन में देखे होंगे, आप किसी तीन घंटे के मूवी देखने जाते हैं, पिक्चर देखने जाते हैं, तो आपको शुरू से लेकर लास्ट तक पूरी स्टोरी, अगर आप फिल्म देख करके आए हैं तो आपको पूरी शुरू से लेकर के लास्ट तक स्टोरी आपको याद हो जाती है तीन घंटे। क्यों याद हो जाती है? क्योंकि वो आप टेंशन में नहीं देख रहे हैं, उसको एंजॉय कर रहे हैं। वैसे ही पढ़ाई को अगर एंजॉय किया जाए तो ये सारी बातें वैसे ही याद हो जाएंगी जैसे आप किसी पिक्चर के स्टोरी को सुनाते हैं या याद कर लेते हैं। वहां पर आप रिलैक्स रहते हैं, कोई आपको टेंशन नहीं रहता।
एक चीज और बता दूं कि जब भी आप जिस रूम में रह रहे हैं, जहां पर आप सोते हैं, जहां पर आपका ज़्यादा उठना बैठना होता है घर में, वहां पर दीवार में आप उस चीज को लिख करके चिपका दीजिए। आप मोटे मोटे अक्षरों में लिखिए, बड़े बड़े अक्षरों में लिखिए, ताकि वो दूर से भी आपको दिख सके। ऐसा लिखिए कि उस रूम के कहीं से भी देखा जाए तो चीज दिखाई पड़े। एक दिन, दो दिन, तीन दिन, चार दिन लगातार आप उसको देखना है, पढ़ना नहीं है, तनाव नहीं लेना है। अब मैं एक इसका एक उदाहरण दूंगा। आप विद्यालय जाते हैं या आप बाजार जाते हैं, जहां पर आपका रोज आना जाना रहता है, आप रास्ते के हर एक पॉइंट को आप जानते हैं, वो आपके ब्रेन में है। माने आंख बंद करके भी अगर कोई पूछे कि अमुक जगह पर क्या है तो आप बता दीजिएगा। क्यों बता दीजिएगा? क्योंकि वहां पर आप रोज जाते हैं, डेली जाते हैं, एवरी डे, और वो चीज आपके जेहन में बैठ गई है। उसी तरीके से कोई भी है, वर्ल्ड का मैप हो, इंडिया का मैप हो, फिजिकल हो, पॉलिटिकल हो, कोई ऐसा सेंटेंस हो, कोई ऐसी बातें हो, कोई ऐसा मैथ हो, या कुछ भी हो, या कोई फॉर्मूला हो, आप उसको लिख दीजिए मोटे कागज पर और उसे चिपका दीजिए। एक महीने दो महीने तक उसको कंटिन्यू केवल देखना है और कुछ नहीं करना है। एक समय ऐसा आएगा कि वो आपके जेहन में घुस जाएगी बात, और फिर वो जीवन में कभी निकलेगी नहीं। रट्टा मत मारिए, उस चीज को ऐसा कीजिए। रही बात कि अपने gk को कैसे स्ट्रांग करें, कैसे पढ़े, ये भी रट्टा मारने की चीज नहीं है, ये भी रट्टा मारने की चीज। सपोज कीजिए कि ये कोरोना का समय बीता, 2019 मार्च के बाद जो विपत्ति आई पूरे विश्व में, अब अगर आप थोड़ी सी चालाकी करते, थोड़ा सा ब्रेन लगाते और डे वाइज डे जो भी इंपॉर्टेंट घटनाएं घटी उसको अगर आप एक डायरी में नोट करते जाते डेट वाइज, और कुछ ही दिन के बाद जब सभी लोग उस चीज को भूल जाते तो आप उस चीज को एक बार दो बार पलट करके देख लेते तो वो आपको याद हो जाता। फिर कहीं अगर बैठे हुए हैं, कहीं चर्चा चल रही है और डेट तारीख की बात आ रही है या कोई घटनाक्रम की बात आ रही है, उसको आप वहां पर कह दे रहे हैं, बता दे रहे हैं, तो होगा नहीं ये लड़का कुछ जानता है, बंदा में दम है।
तो कोई भी घटना हो, न्यूज आप सुनते हैं उसमें कोई कुछ हुआ, उसको आप नोट कर लीजिए। मतलब आपके पास एक पूरा का पूरा एक स्टोर हाउस हो जाएगा generalknowledge का। और चूंकि वो आपका लिखा हुआ है तो आप उसको पलट करके आप देख सकते हैं। हम लोग किसी भी चीज़ को बहुत जल्दी भूल जाते हैं। और कोई घटना हुई, जैसे मान लीजिए कि सेंट्रल गवर्नमेंट ने कोई स्कीम लॉन्च किया, स्टेट गवर्नमेंट ने कोई लॉन्च किया, कोई योजना आई, कोई ऐसा प्रोग्राम हुआ, तो वो जिस दिन आता है उस दिन तो बहुत हो हल्ला होता है, उसका उद्घाटन होता है, ये होता है, वो होता है, अमुक होता है, तमुक होता है, बहुत सारी चीज़ें होती है, न्यूज में भी आता है, पेपर में छपता है, टीवी में दिखाता है। और जैसे ही दो तीन महीने बीतते हैं लोग भूल जाते हैं। और वही प्रश्न एग्जाम में करंट अफेयर में आता है और उस समय हम लोग क्या करते हैं, उसको मिस कर जाते हैं, डेट याद नहीं रहता है। अगर उस चीज़ को उसी दिन लिख दिया जाए और लिख करके उसे अगर समय मिलने पर उसको, उसको अगर पलटा जाए, देखा जाए, तो वो चीज़ क्या हो जाएगी, ये आपको याद रहेगी, हर समय याद रहेगी, क्योंकि आपने उस डेट को मेंशन किया है, वो आपके ब्रेन में घुस जाएगी कि अमुक तारीख को अमुक काम हुआ था, ये योजना ये इस समय लागू हुई थी, ये इसके बेनिफिट्स हैं, ये चीज़ है, ऐसे है, वही, वही generalknowledge हो जाता है। जो घटनाएं बीत जाती हैं कुछ ही दिन के बाद वो क्या हो जाता है, वो generalknowledge होता है, चाहे क्रिकेट से हो, चाहे पिक्चर से हो, चाहे पॉलिटिक्स से हो, चाहे हमारे, अ, इंटरनेशनल लेवल पर कोई घटना हो, या जो भी चीज़ें हैं, अगर आपको लग रहा है कि नहीं ये प्रश्न हो सकता है, आने वाले कुछ दिनों में ये प्रश्न बन सकता है, उसको आप नोट कर लीजिए। उस समय नोट कर लीजिएगा, आपको बाकायदे याद रहेगा, डेट वाइज आप लिख सकते हैं उसको। कोई भी चीज़ है उसको आपको रेगुलर करना पड़ेगा, प्रैक्टिस। बड़े-बड़े क्रिकेटर हैं, बड़े-बड़े खिलाड़ी हैं, फिर भी वो लोग जब मैच वगैरह नहीं होता है तो वो लोग क्या करते हैं, नेट प्रैक्टिस जा करके करते हैं। क्यों करते हैं भाई? वो तो बहुत बड़ा क्रिकेटर है, वो कई सेंचुरी मार चुका है, बहुत सारे पैसे कमा चुका है, फिर भी उसको रोज जाके नेट में पसीने बहाने की क्या जरूरत है? है जरूरत। तभी उसका बल्ला, तभी उसके बाजू और उसके, अ, खेलने का जो टेक्निक है वो कंटिन्यू रहेगा। और हम लोग क्या करते हैं, जब एग्जाम आता है आनंद फानंद में सब कुछ पढ़ने लगते हैं, करने लगते हैं, तो एग्जाम के समय पढ़ने से नहीं होगा। हमें पूरे वर्ष उस चीज को करना पड़ेगा, रिवीजन करना पड़ेगा, उसको रोज रोज देखते रहना पड़ेगा। इस तरीके से अगर किया जाए तो मुझे लगता है कि फायदा होगा। अगर इस तरीके से जो जो चीज़ें मैं बताया कि याद करने की तकनीकी और अपने generalknowledge को कैसे बढ़ाना है, तो ये चीज़ें जो हैं, अब हर चीज़ में हम लोगों को क्या करना पड़ता है, गूगल खोलना पड़ता है। तो गूगल तो आप खुद ही बन सकते हैं, आप अपने पास उस चीज़ को डायरी में नोट करते जाइए। एक समय आएगा, देखिएगा छः महीने बाद आपके पास इतने सारे प्रश्न होंगे, इतने सारे प्रश्न होंगे कि आप किसी को प्रश्न दे सकते हैं। तो इस तरीके से अगर किया जाए तो मुझे लगता है कि कुछ न कुछ ज़रूर बेनिफिट होगा। तो आशा करते हैं, आज यही मन किया कि इसी पर थोड़ा सा बोला जाए। आज कोई वीडियो नहीं बनाऊं टॉपिक से रिलेटेड, किसी पॉइंट से रिलेटेड, तो इस तरीके से आज मन किया कि थोड़ा सा मोटिवेशन दिया जाए बच्चों को कि ताकि थोड़ा सा उनमें जोश आए, वो और बेटर कर सकें और बढ़िया से पढ़ सकें। तो कैसा लगा वीडियो कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। तब तक के लिए thank you, धन्यवाद।